पुस्पा मूवी के सभी बिहाइंड दा सीन एंड फैक्ट्स आप इस वीडियो में जानोगे तो दोस्तो फिल्म का सक्सेस तो सभी देखते हैं लेकिन इसके पीछे का जो बेहनत है ना उसे कोई नहीं देखता तो वीडियो की सुरवात करते हैं लेकिन इससे पहले आपको इस मूवी के कुछ फैक्ट्स के बारे में आपको जान लेनी चाहिए तो सबसे पहला जो फैक्ट्स है वो अलू अर्जुन के वाइस से यानि पुस्पा मूवी को हिंदी में जिसने आवाज दिया है वो स्रेयस तलपड़े है उनके इस काम को काफी तारिफे मिली है एंड हिंदी में अलू अर्जुन की जो रियल वाइस भी है न वो स्रेयस तलपड़े से काफी मिलती है उस पर आज मैं जुकेगा नैस वो अंटवा वो वो अंटवा सॉंग का जो यह बहांड देख रहे है इसे समंधा रूथ ने काफी अच्छे तरीके से किया एंड जो इसका हाड वर्क है वो सबसे पहले यहां आप देख रहे हैं एंड इन्होंने मेहनत करी है तो इसका फल भी तो इन्हें मिला है तो यहां पे आप देख रहे हैं कि उसे एक गाने के लिए यानि पूस्पा मूवी का जो आइटम सॉंग है उस एक गाने के लिए इन्हें 1.5 करूड रूपए मिले थे तो हाड वर्क तो बनता है ना अगर आपने पूस्पा देखी है तो आपको यह सीन काफी इंट्रेस्टिंग लगी होगी लेकिन एक्चुल में यह काफी खतरनाक है तो जब आप यहां पे देखे होंगे कि जब अलू अरजुन अपने साती के साथ लाल चंदन की लगडी की जो ट्रक थी उसे लेकर भाग करता है और रास्ते में जब पुलिस उसे रोकने की कोसिस करता है तो वे और उसके साथी ट्रक को जम करा लेते हैं बैरिकेट से तो यह उसी समय का सीन है एक्चुल में यह सीन इस्टन्ट मैन यानि डबल बॉडी द्वारा किया गया था और आप देख रहे हो कि उन्होंने ह कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट्स के बारे में तो फिल्म के जो डायक्टें है वो सू कुमार है एंड यह फिल्म जो है 17 डिसंबर 2020 को हिंदी समेत अन्य चार भासाओं में रेलीज हुई थी फिल्म सुटिंग का जातर लोकेशन करनाटक और हैदराबाद के इलाकों में हुई थी यहीं के लोकल एरिया में जितने भी सीन आपने देखे थे वो सारे सूट किये गये थे यहीं पर फाइटिंग एंड जील का भी सीन यहीं पर फिल्म आया गया था मूवी में किसी भी परकार के पेड़ को नुकसान नहीं पहुचाया गया था आपने जितने भी लाल चंदन के पेड़ की कटाई और लकडियां देखे थे वे सभी फोम के बने वे थे उन लकडियों को रियलिस्टिक दिखाने के लिए उन पर कलर किया गया था स्रीवल्ली गाने को इसी लेक पर फिल्माया गया था एंड जो आप अभी सुकुमार को खाट कसते पर देख रहे हैं एक्चुली यहां रस्मी का मंदाना को डारेक्शन दे रहे हैं जिसे आपने सौंग में भी देखा था स्रीवल्ली गाने में और यहीं पर इस झील में अलू अलव जून बाल्टी से नाते दिखे थे यह सीन मंगलम स्रीनु के सेफ हाऊस का है यहीं पर मंगलम स्रीनु के शेफ हाऊसको बनाय किया था यही वह जगह है जहां सभी जहां पर उन्होंने अपने जो चंदन के लकड़ी थे वो इसे जगा पे छुपा के रखा था और जब पुलिस इसे खोशते वे यहां पर आ जाती है तो बाद में उसे पुसपाराज नदी के रास्ते बहा देता है चंदन के लकड़ी को वाटरफॉल के थूरू नदी में गिराने का जो स्वीन था आपने देखा था वो किरल के एक मसूर वाटरफॉल में फिल्माया गया था आपने इसी सीन में देखा हुआ कि जितने भी लकड़ीया थी तो वो एक जगा नदी में वो पुसपाराज ने उसे जितने भी लकड़ीया आई थी वो भाकर उसे कलेक्ट कर लिया था यह उस समय का सीन है जब स्रीवल्ली की साधी पुसपाराज से होने वाली थी लेकिन किसी कारणों का सुनकी यह साधी नहीं उपा थी और उसके बाद पुसपाराज अपनी मा को लेकर जिस हॉस्पीटल में जाता है न वो जो सीन है यह उसी वक्त का सीन है झाल झाल जो लाश्ट में आप यह सीन देख रहे हैं यह सामी सामी सौंग का सीन है तेलकू हिंदी समय तीन भासाओं में यहां जो सौंग है वह रिलीज वी ती यह काफी ज्यादा पॉपलर है वैसे तो आओ पुस्पा के सभी सौंग एक से बढ़कर एक है और यह सौंग भी काफी ज् मेनत है और यहां आप देख रहे हैं कि सौंग का जो सिगनेचर स्टेप है वह उन्हें बता रहे है अगर आपने इस मास्टरपीस मूवी को मिस कर दिया है तो आपको डिजनी प्लस होटिस्टार में देखने के लिए कुछ से दिन वेट करना पड़ेगा और अमेचन आप यहां से भी देख सकते हैं इसके लिए आपको गूगल सर्च करना होगा पुस्पा मूवी बायोगी की हिंदी एंड आप जैसे ही सर्च करोगे आप यहां से देख सकते हो सो गाइज मैं आपके लिए अगर कोई भी हेल्प आ सकूं अगर आपको इस मूवी के अगर्श्टी के फैन है तो बेसक कमेंट जरू करना एंड लाइक करके इस वीडियो को जाना थैंक यू सो मच